Hello everyone, welcome to Balwinder live YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे छब्बीस ऑफ अगस्त के सेकंड शिफ्ट दो हज़ार बाईस AFCAT के पेपर के अंदर जितने भी जीके के क्वेश्चन आए हैं, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, वो सारे के सारे यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इससे पहले शिफ्ट फर्स्ट के मैंने यहाँ पे मैथ के और रीजनिंग के और जीके के क्वेश्चन ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, उसको भी जाकर आप इस यूट्यूब चैनल के साथ जाकर जरूर चेक कर लेना। और अगर मैं बात करूँ, अगर फ्यूचर के लिए आप इस वीडियो को देख रहे हो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए, तो AFCAT के लिए और रीजनिंग का यहाँ पे पूरा का पूरा फ्री कोर्स अवेलेबल है। और इसके अलावा आपके लिए और भी ज्योमेट्री, मेंसुरेशन के और भी सेशन अवेलेबल है, जो भी आप पढ़ना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं, यहाँ से आप कवर जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। और आगे बढ़ने से पहले मैं प्रोबेबिलिटी के बारे में जिक्र कर रहा हूँ बार बार, क्योंकि मैंने आपको लास्ट टाइम ही बताया था जब मैं आपको इस कोर्स में पढ़ा रहा था, टाइम हमारे पास कम बचा हुआ था, मैंने इसलिए आपको लास्ट के तीन चार दिनों में ये बोला था कि प्रोबेबिलिटी के लिए सिर्फ एक घंटे की क्लास है, दो क्लास है हमारे पास आधे आधे घंटे की, उनको जरूर जाके आप सारे बच्चे चेक कर लो। और उसका लिंक मैंने आपको यहाँ पे दिया था। दो क्वेश्चन आए हैं शिफ्ट वन के अंदर भी, एक क्वेश्चन आया है प्रोबेबिलिटी का, शिफ्ट टू के अंदर भी आया है। दोनों के दोनों आपको अगर आपने वो क्लास लगाई होती तो दोनों के दोनों कवर हो जाते, ठीक है। दूसरे में आया था प्राइम नंबर का सम होगा। तो तीसरी आपके जो कल सत्ताईस अगस्त है, अट्ठाईस अगस्त है, तो कल भी यही क्वेश्चन आने वाले हैं प्रोबेबिलिटी के, जो मैंने ऑलरेडी क्लास में डिस्कस किए हैं। लिंक आपको इस टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा, अदरवाइज आप यूट्यूब पे सर्च कर लेना तो भी आपको मिल जाएगा प्रोबेबिलिटी बाय बलविंदर सर, ठीक है। Balwinder Live लिख दोगे तो भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। दो सेशन है, याद रखना, ठीक है। सो, बाकी मेंसुरेशन टू डी के क्वेश्चन भी देखने को मिल रहे हैं इस बार, तो आप उनका यहाँ पर अगर आप चेक करोगे तो सैंतालीस लेक्चर इसमें सारा कंप्लीट है, आप जाके चेक करके देखो, आपको यहाँ पे सारी की सारी कहानियां स्ट्रक्चर अवेलेबल मिलेंगी प्रॉपरली, ठीक है। और हो सकेगा तो शायद सेम टू सेम he question आ जाएगा, तो वो आप चेक कर कर लेना, जो भी बच्चे ने टॉपिक नहीं किया ये वाला यहाँ से कवर कर लो, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन का। यहाँ पे पहला क्वेश्चन, <coughs> सीधा क्वेश्चन आंसर के ऊपर मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। What has what has been included recently in UNESCO. UNESCO के अंदर अगर कोई भी हेरिटेज साइट या कुछ भी कभी भी ऐड होता है तो उसके अपकमिंग एग्जाम में आप पक्का क्वेश्चन ही लगभग माना करो कि यूनेस्को से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। कोई भी अगर इंपॉर्टेंट चीज हो या अगर आप करंट अफेयर पढ़ रहे हो तो आप उसको सौ परसेंट ही लिख लो कि जो भी आपका नेक्स्ट पेपर आएगा, चाहे बैंक का पेपर है चाहे एस एस सी का, वो आएगा ही आएगा, ठीक है। तो कल्चरल हेरिटेज साइट के अंदर क्या अभी रिसेंटली ऐड हुआ है, that is a Durga Puja. आप ऑप्शन चेक करते तो रिसेंटली ये ये ऐड हुआ है, तो ये आपके इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। Who appoint the member of the state uh, state public service commission, that is a governor, क्योंकि स्टेट के लिए तो गवर्नर काम करेंगे। और which viceroy was assassinated at Andaman and Nicobar Island, that is Lord Mayo. What was the theme of the World Environment Day, that is only one earth, एक धरती ही इसका यहाँ पे थीम uh, था, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who is called springing tiger? That is Netaji Subhash Chandra Bose. अभी इसकी डिटेल डिस्कशन नहीं करेंगे, सीधा क्वेश्चन आंसर में काफी बच्चे ढूंढ रहे हैं तो उनके लिए मैं यहाँ पर क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ, उसको आप चेक कर सकते हैं। The term regatta is associate with which sports? That is a boat race और रोइंग। बोट रेस आपको पता होगी और रोइंग भी आपको पता है, जैसे पानी के अंदर वो चलो एक बार चेक कर लेना, ठीक है, यहाँ पे समझा नहीं होगा मेरे से, वो आप चेक कर लेना। बोट रेस जैसे होती है वैसे एक रोइंग रेस भी होती है, उसमें हाथों से आपने किश्ती को आगे लेकर जाना होता है, ठीक है। So which valley has the largest coal deposit in India? That is Damodar River Valley. What is the capital of a Sri Lanka? Sri Lanka की यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा, टोटल आपके पास वहाँ पे ऑप्शन वाइज कैसे कैसे आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर करना पड़ेगा। श्री जयवर्धनपुरा कोटे, तो यहाँ पे श्रीलंका की एक कैपिटल है, अगर आप ऑप्शन चेक करोगे तो वहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेंगे, ठीक है। Which of the following is the shortest wavelength? यहाँ पे गामा रे, एक्स रे, यहाँ पे सारे के सारे गिवन थे, तो आंसर क्या है इसका? Gamma ray. Next question है, यूरेनियम जो है ये किसके लिए यूज होता है? अगर आपने रिसेंटली कोई टेस्ट दिए हैं तो वहाँ पे इस क्वेश्चन को बार बार टेस्ट वालों ने बोला हुआ था कि कर लो, आ सकते हैं पेपर में ये वाला क्वेश्चन, क्योंकि ये एस एस सी में भी आ चुका है, ठीक है। तो uranium is the best use है to measure the age of a rock. Rock की एज मेजरमेंट करने के लिए यूरेनियस को यूज किया जाता है। जो टर्म पिचर है वो किसको, किस स्पोर्ट से इंटरलिंक है? That is baseball. ये क्वेश्चन शिफ्ट फर्स्ट में नहीं देखने को मिले, शिफ्ट टू में पुराने वाला अंदाज AFCAT का दोबारा से आ चुका है। स्पोर्ट्स के ऊपर दो क्वेश्चन आएंगे आएंगे, ठीक है। Who was the uh, who was the lyricist okay who was the lyricist of the song ए मेरे वतन के लोगों? That is Kavi Pradeep Kavi Pradeep. What has been included recently in UNESCO? ये अभी अभी हमने डिस्कस किया था दुर्गा पूजा, और ये भी हमने डिस्कस कर लिया है यहाँ पे नेताजी वाला, ठीक है। What is the motto of the Indian Coast Guard? That is the Vyam Raksham Raksham which in translate from Sanskrit as we protect. We protect इसका मतलब होता है, अगर हम नॉर्मल लैंग्वेज के अंदर बात करें तो व्हाट, ये हमने थीम वाला अभी क्वेश्चन कर लिया है, तो दो, दो तीन क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हो चुके हैं, इसको स्किप करते हैं। स्मृति जो मिलिट्री एक्सरसाइज है ये कंडक्टर हो रही है किस कंट्री के साथ, यहाँ पे कहाँ पे हो रही है? ये है बांग्लादेश में। एक्सरसाइज के ऊपर रिसेंटली क्वेश्चन शिफ्ट वन में भी आया और कल भी क्वेश्चन आएंगे, तो एक्सरसाइज आप सारे बच्चे पढ़ लो, ठीक है। What is the language of Buddhism text? That is a Pali. बहुत फेमस क्वेश्चन है, रिपीट हो रहा है बार बार, static question. What is the name of the I A F tactical lifter? That is C one one thirty J Hercules. National Defence College जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? वो न्यू दिल्ली में लोकेटेड है, ठीक है। ये कुछ क्वेश्चन थे जो अभी अभी रिसेंटली आए हैं, इनका मैंने यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर बताया और इसके बेसिस के ऊपर ही आप अपनी तैयारी को फोकस कर लो। जैसे कि एक्सरसाइज का क्वेश्चन आप रिपीट आ रहा है बार बार, इसको पढ़ लो। थीम आ रहे हैं जो दो जो मेन मेन अभी अभी रिसेंटली होके चले, एनवायरनमेंट डे हो गया, कोई भी डे हो गया, उनके थीम याद कर लो, ठीक है। और जो भी एयरक्राफ्ट है उनके ऊपर क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ये तीन चार क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो इनको फोकस कर लो, ठीक है। बाकी आप सारे बच्चे मैथ का आपको मैं एक ही बात बोलूंगा, मैथ काफी ईजी आ रहा है, रीजनिंग काफी ईजी आ रही है, आप फोकस करो स्पीड से एक्यूरेसी के ऊपर, क्वेश्चन छूट ना जाए ये बात आप पहले ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट पेपर जो भी होगा उसका भी analysis करेंगे। जो बच्चे इसको पहली बार देख रहे हो इस यूट्यूब चैनल को ज्वाइन कर लो। इस क्लासेस के बाद आपका न्यू कोर्स यहाँ पे लॉन्च होगा, वो भी टोटली फ्री, ठीक है। और इस टेलीग्राम को भी आप ज्वाइन करके इसका बेनिफिट ले सकते हैं, सारी पी डी एफ यहाँ पे अवेलेबल है। वीडियो को लाइक करो और शेयर करो। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट सेशन के अंदर। Bye bye, take care.